Bhagat techno I T solution में फिर से आपका स्वागत है। हम आज एक नए वीडियो के साथ आए हैं, वो जहां पे आप GST REGISTRATION कर सकते हैं विथ DSC, digital signature के साथ DSC को कैसे करें, GST REGISTRATION कैसे करते हैं, या फिर जब आप टेंडर का GST का रिटर्न भरते हैं तो DSC के साथ कैसे रिटर्न भर सकते हैं। तो सबसे पहले जो उस कंपनी का मेरा डिजिटल सिग्नेचर है उसके जो ड्राइवर्स है उसको मैं इंस्टॉल करूंगा। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे मैंने डिजिटल सिग्नेचर लगाया वैसे मुझे उसके ड्राइवर्स दिख रहे हैं। अब ये पास का है इसलिए ये पास के टोकन्स दिख रहे हैं। तो मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है इसलिए मुझे ऐसा आ रहा है कि ये आपके सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो मैं यहाँ पे ये पास का जो सॉफ्टवेयर मैंने इंस्टॉल किया है वो मैं ओपन कर रहा हूँ, उसको मैं लॉगिन करता हूँ। उसमें सर्टिफिकेट का चेक भी कर सकते हैं कि प्रॉपर सर्टिफिकेट है कि नहीं। अब ये मेरा लॉगिन हो गया। इससे मैं अभी अपना रजिस्ट्रेशन देखेंगे, ये सेम GST पे यदि यही नाम है क्या, जिसपे कोई भी डायरेक्टर या पार्टनर का नाम इसमें से एक होना चाहिए GST REGISTRATION करने के लिए। तो हम यहाँ पे दूसरा टूल्स जो EMSIGNER है वो हम ओपन करेंगे। यदि आपके पास नहीं है तो आप GST के पोर्टल से डाउनलोड कर सकते हैं EMSIGNER का टूल। वो डाउनलोड होने के बाद उसके सर्विसेज को स्टार्ट कर देंगे। जैसे ओके कर देंगे ये सर्विस हमारा स्टार्ट हो गया। उसके बाद हम GST के पोर्टल पे जाएंगे और वहां पे अपना हम लॉगिन करेंगे। तो मैं यहाँ पे अपना लॉगिन कर रहा हूँ। मेरा भी ये रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है इसलिए टी आर एन नंबर से कर रहा हूँ। जैसे कैप्चा डाल के प्रोसीड करेंगे, ओ टी पी आएगा मोबाइल और ईमेल दोनों पे, दोनों में कोई भी एक ओ टी पी डाल देंगे। प्रोसीड किया मैंने। फिर यहाँ पे एक्शन के बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे लास्ट वाला जो टैब है वेरिफिकेशन का, क्योंकि ऑलरेडी मैंने फॉर्म भर के रख रख लिया है इसलिए मैं डायरेक्ट लास्ट वाले टैब पे जाऊंगा, वेरिफिकेशन के टैब पे।
यहाँ डिक्लेरेशन पे डिक्लेयर, जो डिक्लेयर है उसको हम क्लिक करेंगे, यस। नीचे ऑटोमेटिकली मेरा नाम आ जाएगा, लोकेशन डालेंगे और सबमिट विद DSC, because ये मेरा कंपनी का DSC निकाल रहा हूँ, तो कंपनी का डिजिटल सिग्नेचर और कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का DSC निकालना है तो जो ईबीसी का ऑप्शन है वो नहीं आता, आपको डिजिटली ही साइन करना पड़ेगा। जैसे मैंने किया वहां पे मुझे नीचे एक एरर आ गया, तो हम जैसे ही सबमिट हुआ डीवीसी DSC करते हैं तो मुझे वो एरर्स आते हैं। तो इसके लिए सॉल्यूशन क्या है कि मैं फिर से वहाँ पे सर्विसेज में जाना पड़ेगा और मुझे जो नया मेरे पास जो DSC है वो DSC को मुझे पहले gst के पोर्टल में इनरोलमेंट करना पड़ता है, इसके वजह से ये एरर्स आते हैं। तो देखिए मैं अभी कैसे ये डिजिटल सिग्नेचर को इनरोलमेंट करता हूँ। तो सबसे पहले मैं ऊपर में सर्विसेज में जाऊंगा, जो डैशबोर्ड के बाजू में है सर्विसेज, वहाँ पे यूजर सर्विसेज है लास्ट का ऑप्शन। यहाँ पे DSC देखिए, DSC है, upload D S C third number option, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आपका आएगा, आपका नाम आ गया, यही नाम का DSC होना चाहिए आपके पास, जो नाम अभी यहाँ पे ऑथराइज सिग्नेटरी में आ रहा है। प्रोसीड। ये जो अभी जो आपको पॉपअप दिख रहा है, ये घूम रहा है, ये EMSIGNER की वजह से है। यदि आपके पास EMSIGNER नहीं है तो आप EMSIGNER download कर लीजिए, जो gst के पोर्टल में भी अवेलेबल है। मैं अपने डिस्क्रिप्शन के लिंक में भी EMSIGNER का टूल्स का डाउनलोडिंग लिंक दे दूंगा, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये gst का पोर्टल कभी कभी थोड़ा स्लो होने की वजह से ये थोड़ा प्रॉब्लम देता है और हो जाता है इजीली। देखिए जैसे ही वो आ गया, ये EMSIGNER का पॉपअप आ गया, नहीं ये सर्विसेज का है जो आपका चालू है कि हो गया। जैसे इसको मैंने क्लोज किया, आपका पॉपअप आया DSC इनरोलमेंट करने के लिए, ये ओके कर दीजिए। ठीक है, अब सक्सेसफुली आपका DSC इनरोलमेंट हो गया। यहाँ पे क्लिक कीजिए, प्रोसीड। आपका DSC जैसे ही आपका इनरोलमेंट सक्सेसफुली हो गया, आप फिर से जाइए वेरिफिकेशन के टैब पे, सबसे लास्ट का। अभी जो मुझे एरर्स आ रहे थे वो देखिए अभी एरर्स नहीं आए। फिर से मैं यहाँ पे वेरिफिकेशन पे क्लिक करता हूँ, नाम चूज करता हूँ, प्लेसेस चूज करता हूँ, और submit with D S C yes कर देंगे, वार्निंग आएगा। फिर से वैसे ही पॉपअप आया सेम EMSIGNER के लिए। जैसे मैं इसको ओके कर दिया, आपका सक्सेसफुली सबमिट हो गया। ये कभी कभी इसके वजह से आपको कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है, तो मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर के कुछ आपको एडवांस सेटिंग बताता हूँ, जिससे आपको कभी कुछ प्रॉब्लम आया तो आप उसके थ्रू से भी आपको कर सकते हैं। या इंटरनेट ऑप्शन जनरली नहीं आता, फिर भी कभी आए तो आपको ये टूल्स अपनाइए। यहाँ पे एडवांस में यहाँ पे कुछ चीज़ों को आपको एनेबल करना होता है। इसका डिटेल्स में वीडियो भी मेरे पास एक है ई टेंडर सेटिंग्स बोल के, जो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगे, जो बेसिकली DSC के लिए क्या क्या सेटिंग्स लगते हैं ऑनलाइन के लिए, तो वो सभी सेटिंग्स आपको मैंने वीडियोस बना के डाला है, वहां से आप देख सकते हैं डिटेल्स के लिए। लिंक में भी दिया हुआ रहेगा, लिंक से भी आप देख सकते हैं क्लिक करके। और इसको ओके कर देता हूँ, अप्लाई। और यदि आप देखिए, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह के टेंडर्स के रिगार्डिंग मैं वीडियोस आपके सामने रखता रहता हूँ।